Welcome to another video. और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं Uncharted का रिव्यू। तो चलिए जानते हैं Uncharted Legacy of Thieves Collection के बारे में, मतलब जो कि ओवरऑल Uncharted 4 कह सकते हो, जिसका अब इसमें दो पार्ट बनाए गए बाद में, मतलब पहले आया Uncharted 4 और उसके बाद आया Uncharted का एक और ही पार्ट, जो 4 का ही पार्ट है, क्योंकि वो सिर्फ 5 ही घंटे की गेम प्ले में ख़त्म हो सकती है। और अगर दिल लगा के खेला तो शायद 3 घंटे में भी उसको ख़त्म कर सकते हो। मतलब बहुत सारी चीज़ अगर आप एक्सप्लोर ना करना चाहो तो मे बी शायद आप उसको 3 घंटे के आसपास ख़त्म कर सकते हो। पर ओवरऑल मेरे एक्सपीरियंस से मैंने इसको 5 घंटे लगा के ख़त्म की और शायद 4.5 घंटे में मैं इसको ख़त्म करके दिखा सकता हूँ, क्योंकि शुरू में मैंने इसमें इंट्रो भी दिखाया है। तो इंट्रो को अगर काट दिया जाए तो ओवरऑल बचता लगभग पौने चार, पौने पाँच या साढ़े चार या 4 घंटे का आसपास का गेम प्ले है। तो ऐसा क्या है कि आपको गेम खेलना चाहिए, ख़रीदना चाहिए या फिर नहीं चाहिए? अब पहली बात यह कि एक एडवेंचर गेम है जो ऑफलाइन चल सकती है, तो बहुत सारे लोग इसको पायरेसी के साथ भी खेल सकते हैं। पर ओवरऑल मैं सजेस्ट करूँगा उसको आप ख़रीदो, क्योंकि पायरेसी में बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती है आपके पीसी में और बहुत सारा डाटा आपका करप्ट भी हो सकता है, जो हो सकता है दोबारा आपका कभी वापस आ भी ना पाए। तो इसको मैंने इसके रिलीज़ होने के बाद ही खरीदा था, जहाँ मुझे ये पड़ी 3299 रुपये की, जो आपको अभी 30% डिस्काउंट के साथ मिल जाएगी स्टीम पे 2309 रुपये की, जो फरवरी में ऑफर ख़त्म होने वाला है। देखते हैं आगे और भी ऑफर आएंगे इसमें, जहाँ आप इसको खरीद सकते हैं इसके बाद भी बड़े आराम से। पर ओवरऑल ये गेम आज से 5 साल पुरानी है, जो कि प्ले स्टेशन में आई थी। 5 या 6 या 7 भी कह सकते हो, क्योंकि इसका पहला वर्जन यानी कि Thief's End आया था 2016 में। तो Uncharted फ्रेंचाइजी काफ़ी बड़ी है, जिसका पहला पार्ट, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट और फिर चौथा पार्ट आया, जिसका शायद पाँचवें पार्ट की उम्मीद हम लोग कर रहे हैं। और देखते ही कम हमें देखने को मिलता है Uncharted 5, क्योंकि काफ़ी समय हो चुका है, तो अब तक डेवलप कर लेना चाहिए गेमर्स, मतलब डेवलपर्स को उस गेम को। पर फिर भी ये एक अलग ही एक्सपीरियंस था इस गेम के अंदर, क्योंकि इसकी स्टोरी हमें जोड़ती है इसके साथ। जहाँ मेरा मन था Uncharted 3 ढूंढने का और उसे खेलने का, लेकिन वो सिर्फ PS4 या PS3 वगैरह के लिए ही आया है, अब तक इनमें रिलीज़ नहीं हुआ वो। इनमें मतलब पीसीस में, क्योंकि हम पीसी गेमर और इतना महंगा पीसी बनाने के बाद प्लेस्टेशन खरीदना अपनी ही कमर तोड़ने वाली बात होगी। तो वेट कर सकते हैं या फिर कुछ जुगाड़ कर सकते हैं, पायरेसी के थ्रू ही जुगाड़ लग सकता है सिस्टम में। पर ओवरऑल अगर मैं जेन्युइन तरीके की बात करूँ तो हो सकता है प्लेस्टेशन 3 या 4 ख़रीदना जिसमें ये गेम चल जाए। तो वैसे अगर मैं ऊपर ऊपर से बात करूँ इस गेम की, तो ये काफ़ी कमाल की फ्रेंचाइजी है, जिसकी स्टोरी Nathan Drake से जुड़ी हुई है, जो अलग अलग एडवेंचर में जाता है, जिसे अलग अलग लोग मिलते हैं। ओवरऑल बीच का काफ़ी पार्ट मिसिंग है, क्योंकि सेकंड और थर्ड या फर्स्ट पार्ट मैंने कभी खेला ही नहीं। तो इसके बहुत सारे पार्ट आते रहते थे हमेशा से, सब पार्ट वगैरह वगैरह, जैसे हर गेम के आते हैं, जैसे गॉड ऑफ वॉर 3 के अलावा गॉड ऑफ गॉड ऑफ वॉर के बहुत सारे और वेरिएंट आए, गोस्ट ऑफ स्पार्टा वगैरह आए, उस तरह से इसके भी बहुत सारे वेरिएंट्स हैं। जैसे इसमें 4 के बाद आया Lost Legacy, जो कि सिर्फ 4 घंटे की कोई गेम प्ले है, मतलब ओवरऑल इसे 3 घंटा भी कह सकते हो आप। मतलब हर किसी का अलग अलग हिसाब किताब होता है, कुछ लोग टाइम वेस्ट नहीं करते एक्सप्लोर करने में, कुछ लोग जल्दी कर लेते हैं गेम प्ले को कंप्लीट, और हो सकता है उन्हें टाइम नहीं लगता होगा मेरी तरह दुश्मनों को मारने में, मतलब उनका परफेक्शन उस लेवल में थोड़ा बेहतर हो सकता है मेरे, मेरे, मेरी तुलना में। पर अगर हम बात करें इस गेम की तो Nathan Drake के एडवेंचर इसमें जुड़े हुए हैं, जहाँ शुरू में शायद वो अकेला एडवेंचर करता था और फोर्थ में उसका निकल के आता है भाई, जिसके साथ उसे दस घंटे लगते हैं इस ट्रेजर को पाने में। मतलब समय तो काफ़ी ज़्यादा लगता है, लेकिन गेम प्ले में लगभग दस घंटे, सात घंटे इसके अराउंड ही लगता है। तो Uncharted 4 में इसे मिलता है इसका भाई और उसका गेम प्ले काफ़ी हद तक हम परफेक्ट कह सकते हैं, लेकिन इसमें पॉइंट वन या पॉइंट फाइव परसेंट की कमी भी है, क्योंकि इसमें कंट्रोल कभी-कभी जाम हो जाता है। मतलब सर्टेन पॉइंट में आप आगे भगाओगे तो वो पीछे जाएगा और इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती है, जो एक छोटा मोटा बग है जो मोस्टली बहुत सारे गेम में मिलता है और उस समय खुद ही डील करनी पड़ती है अपने तरीके से खेल कर। तो वो लैग शायद दूर कर सकते हैं, जहाँ पर कभी-कभी कैरेक्टर इतनी जल्दी रिस्पॉन्ड नहीं करता, भले ही हमने इतना हैवी पीसी बना रखा है जिसमें ग्राफिक में कोई लैग नहीं आता, फ्रेम ड्रॉप्स नहीं होते, पर उसके बावजूद थोड़ा लैग देखने को मिलता है, मतलब बग देखने को मिलता है। पर एक चीज़ और थी जो इससे ज़्यादा ख़तरनाक थी। अब ओवरऑल मैं गेम प्ले रिकॉर्ड कर रहा था तो वहाँ मेरे लिए काफ़ी ज़रूरी है गेम को एकदम स्मूथ चलना, क्योंकि हमें नहीं पता था कौन सा लेवल हमने कहाँ से पार किया, ताकि हम जब कंपाइल करके बड़ा सा गेम प्ले बनाए जहाँ पर हम हमें अपनी बेइज्जती भी दिखाएँ और अपने कुछ परफेक्ट मूव्स भी दिखाएँ गेम के अंदर, तो हम चाहते हैं कि वो गेम प्ले परफेक्टली सिंक हो सके, जहाँ सारे एंगल बराबर लिए जा सके। पर एक एंगल में जहाँ पर हम मैं नीचे कहीं से चढ़ रहा था, उस जगह उस जगह ये गेम लैग लैग हो जाती है, मतलब अपने आप कट जाती है, जहाँ सोनी का कोई एरर आता है, पता नहीं क्यों। इतने पैसे पे करने के बाद भी <laughs> कितना बुरा लगता है यार, इतने पैसे पे करके गेम खरीदो और आपका गेम प्ले का ये सीन ख़राब हो जाए। खैर ज़्यादा फ़र्क तो पड़ता नहीं, लोग उसके बाद भी समझ जाएंगे अगर मैं गेम प्ले को गाइड की तरह फॉलो करना चाहें उसके बाद तो, तो भी वो समझ सकते हैं, इतना ही प्रॉब्लम नहीं है। पर फिर भी ये बहुत बड़ी बात है कि एक गेम चलते चलते कट जा रहा है, लाइसेंस एरर आ रहा था उसमें, जबकि मैं लाइसेंस ख़रीदा हुआ है इसका, मतलब उसमें सोने का कुछ एरर आया था। मैं आपको दिखाता हूँ ये वीडियो जिसमें ऐसा हुआ और आप खुद समझ सकते हो कि क्या हुआ यहाँ पर। तो ये कुछ एरर थे इस गेम के अंदर, पर ओवरऑल गेम प्ले काफ़ी स्मूथ थी। और फोर में हमने स्टोरी जानी नेथन और उसके भाई की, जहाँ पर उसके बचपन को हमने एक्सप्लोर किया और उसके बाद फिर हम साथ में उसके बड़े आई एवरी के ख़जाने को ढूंढने के लिए, जैसा कि हमेशा नेथन करता आया हुआ होगा अपने बाकी सीरीज़ में, जैसा मुझे लगता है, क्योंकि इससे यही समझ आया कि उसने बाकी जो सीरीज़ थे या पार्ट थे उनमें ये सब किया होगा जो भी जो कि इसमें कहानी बन चुकी है उसके भाई के लिए। तो इस सब करते हुए उसे पंद्रह साल या उससे ज़्यादा हो चुके हैं और काफ़ी बूढ़ा भी हो चुका है Nathan Drake, चालीस के करीब पहुँच चुका होगा इसके आसपास, मतलब इस गेम में चालीस के आसपास पहुँच चुका होगा। और लास्ट में उसकी बेटी भी दिखाई जाती है जो शायद आगे और एडवेंचर कर सकती है, पर हाँ उसकी बेटी कोई और ही होगी, उसकी बेटी frieza नहीं होगी जो कि देखी जा रही है Lost Legacy में, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि उसके बाप मर चुका है, उसके बाप इंडियन था और Nathan Drake कहीं से भी इंडियन नहीं लगता। पर वहाँ देखने को मिलती है नेडीन, जो कि विलन थी Uncharted 4 में, मतलब आज Thief's End में, और यहाँ वो साथ दे रही है इसका। और सैम भी देखने को मिलता है, बस नेथन को छोड़कर सारे लोग होते हैं पुराने गेम के, और एक अलग सब पार्ट बन जाता है ये गेम का, जो कि उससे लिंक होगा या फिर नहीं भी होगा, पर जो भी है ये इसके आगे का पार्ट है, क्योंकि यहाँ पर नेडीन जानती है उन दोनों भाइयों को और चिढ़ती काफ़ी ज़्यादा उससे। पर नेडीन काफ़ी क्रूअल थी फोर के हिसाब से, जैसे कि हम जानते हैं, और काफ़ी तगड़ी भी थी, मतलब उसे फीमेल हल्क मान सकते हो आप इस सीरीज़ के हिसाब से, जैसे मैंने फॉलो किया अब तक फोर को, तो उसके हिसाब से ये फीमेल हल्क ही है भाई, इससे कम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते उसको आप। पर फाइव या फाइव तो नहीं है, Lost Legacy में वो एक अच्छा कैरेक्टर फॉलो करती है और थोड़ी सी ज़्यादा छिड़ जाती है जल्दी, पर वो अच्छी औरत है, ओवरऑल अच्छी औरत है वो। तो सैम और उसकी दोस्ती भी आखिरकार हो जाती है उस सीरीज़ में, और एक कमाल की fight, train train chase, train टूटने के बाद बचकर ये गेम पिज़्ज़ा खाने के साथ ख़त्म होता है। तो हम वेट करेंगे कि इसका कोई और गेम आता है या नहीं, क्योंकि यही था Uncharted Lost Legacy. तो अगर मेरे ओपिनियन में बताऊँ तो ये गेम काफ़ी बढ़िया थी, इसको मैं दे सकता हूँ eight out of ten rating मेरे हिसाब से। मतलब मैं कोई क्री, क्री, क्रिटिक नहीं हूँ, कोई इतना बड़ा गीक नहीं हूँ, मैंने ज़्यादा गेम खेले भी नहीं जो मैं इसको उससे कंपेयर करके बताऊँ, पर ओवरऑल जहाँ तक मैंने देखा ये इस लेवल की चीज़ डिज़र्व करती है मेरी तरफ से। बाकी दो परसेंट दो पॉइंट जो कटे हुए मेरे दो गलत दो कमियों को दर्शाती जो मैंने इसमें फील की है। तो वैसे आपके पॉइंट ऑफ व्यू क्या है Uncharted को लेकर, Uncharted के इस कलेक्शन को लेकर, और क्या ये वर्थ it इतने पैसे में ख़रीदना? मतलब क्योंकि ये गेम पाँच साल पुरानी है, अगर आप मेरी तरह वीडियो रिकॉर्ड करते हो और एक गेमर हो तो मतलब गेम प्ले वगैरह बनाते हो तो आपको ये शायद नहीं खरीदनी चाहिए, थोड़ा और वेट करना चाहिए, क्योंकि पाँच छः साल तो ऐसे हो चुके हैं इसको, तो इतने व्यूज़ पैसे भी नहीं आने वाले। तो थोड़ा और रुक के सस्ते होने के वेट करके आप इसे ख़रीद कर खेल के गेम प्ले डाल सकते हो। पर अगर आप एक गेमिंग गीक हो और पैसा बहुत सारा और पीसी गेमिंग ही करना चाहते हो, ज़िद है कि पी एस प्ले स्टेशन नहीं खरीदना, तो आप इस गेम को अभी खरीद सकते हो और कसम से मज़ा आने वाला है आपको। तो बहुत सारे पीसी गेम्स की तरह इसको भी इंजॉय करें आप। और एक चीज़ जो मैंने इस गेम के बारे में नहीं की और इग्नोर किया अब तक, वो ऐसे ग्राफिक्स जो अमेजिंग है, क्योंकि शायद रीमास्टर्ड वगैरह है, पर ठीक है। ओवरऑल यहाँ पे मेडागास्कर और पता नहीं किस कुछ जगह की जगह के बारे में दिखाया गया है Thief's End के अंदर। लेकिन इतने सारे एडवेंचर के बाद हम जब देखते हैं Lost Legacy, तो वहाँ इंडिया की कहानी आती है, जो कि होयसलार नाम के एक राजा की कहानी में बेस्ड है, जो काफ़ी तक सच है। मतलब अगर आप नहीं जानते तो आप सर्च कर सकते हो, वो कर्नाटक के एक राजा थे एक समय के, जिन्होंने शायद सच में ऐसा कुछ किया होगा। तो उनके मंदिर और हिस्ट्री को थोड़ा बहुत अपने सबसे जोड़ जाड़ के, पर ओवरऑल एक खूबसूरती के साथ एक कमाल का एडवेंचर क्रिएट किया उन लोगों का इंडिया में, जहाँ पर रिस्पेक्टफुली दिखाई गई है इंडियन गॉड्स को लेकर, और शायद इंडियन सेंटीमेंट्स को समझते हुए उन्होंने सब चीज़ों को अपने डबिंग में भी दिखाया है। तो ओवरऑल इस, इस सबको जोड़ के उन्होंने काफ़ी तगड़ा गेम बनाया, जिसकी वजह से Lost Legacy काफ़ी फेमस हुई थी Uncharted Thief's End के तुलना में। मतलब इंडिया की बात करें तो यही सच है। वैसे आपने Uncharted के बारे में कैसे सुना? आपके कान में ये, ये नाम, ये गेम कैसे आया? मेरे नाम, मेरे कान में सिर्फ इंडिया के सीन के वजह से ही आया था, जहाँ पे शिव जी दिखाए गए थे और साथ में गणेश जी की इतनी बड़ी मूर्ति वगैरह आई थी। तो ये काफ़ी हद तक एक ट्रिब्यूट था इंडिया को भी, लेकिन काफ़ी छोटा था और कुछ पार्ट्स में थोड़ा सा गलत भी था। मतलब शायद हो सकता है कोई वॉरजोन बन गया और वॉरजोन ऐसे ही होते होंगे अगर वॉरजोन के पॉइंट ऑफ व्यू से दिखाया गया है तो, वरना छत काफ़ी गंदी दिखाई थी इसमें, मतलब आ Lost Legacy में, मतलब Lost Legacy में, आ Lost Legacy नहीं। तो इस तरह से ये थे दो गेम इसके अंदर जो काफ़ी खूबसूरत थे। बाकी अब आपके ऊपर छोड़ता हूँ मैं, अपने ओपिनियन में नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप क्या सोचते हैं इस वीडियो और ओवरव्यू या फिर इस गेम के बारे में। तो अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में बताते हुए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye and have a nice day.